नमस्कार दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है यूएस के अंदर। I am sure आपने इस न्यूज के बारे में सुना होगा कि US files landmark antitrust case against Google. तो आप खुद सोच के देखो कि google एक यूएस की कंपनी है और जो कि काफी डोमिनेंट प्लेयर है not just in America but all over the world. तो यहां पर यूएस की जो Justice Department है उसने केस दर्ज किया है google के ऊपर ही, और यहां पर उनके द्वारा बोला जा रहा है कि google ने इलीगल तरीके से मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश की है। तो हम अपने इस वीडियो में जानेंगे कि आखिरकार Justice Department क्या कहना चाह रहा है, क्या इल्जाम लगाया गया है google के ऊपर, यहां पर google की क्या सफाई आई है, इन सब चीजों को 360 व्यू से देखने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो बेसिकली सबसे पहले देखते हैं हुआ क्या है यहाँ पर, what has happened. तो आपको पता होना चाहिए जिस तरह से हमारे देश के अंदर लॉ मिनिस्ट्री होती है वैसे ही यूएस के अंदर इसको कहा जाता है Justice Department. तो Justice Department ने सू किया है google को। बेसिकली इसका अर्थ हुआ कि उसको कोर्ट ले जाने की कोशिश की है। यहां पर Justice Department का यह कहना है कि जो इंटरनेट पर सर्च होता है, मतलब इंटरनेट सर्च इंजन है, उसमें अपना डोमिनेंस स्थापित करने के लिए गलत तरीकों का इस्तेमाल किया है google ने। मतलब कि google जो है चाहता है कि उसकी मोनोपोली बनी रहे मार्केट के अंदर, सर्च इंजन का जो पूरा मार्केट है, इंटरनेट पर आप कुछ भी सर्च करते हो तो वहां पर उसकी मोनोपोली बनी रहे, इसके लिए इसने इलीगल तरीके से अपने कॉम्पिटिटर्स को हार्म करने की कोशिश की है और इनडायरेक्टली इसकी वजह से जो कंज्यूमर्स हैं वो भी इंपैक्ट हुए हैं। तो बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि google की जो पेरेंट कंपनी है वो है अल्फाबेट। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि google के ऊपर किसी प्रकार का antitrust एक्शन लेने की कोशिश की गई है यूएस के Justice Department के द्वारा। जब antitrust एक्शन जब हम कहते हैं, इसका सिंपल अर्थ है कि यहां पर कंपटीशन को ब्रेक करने के लिए इलीगल तरीका अपनाना, इसी को antitrust एक्शन करा जाता है किसी भी कंपनी के ऊपर। ऐसा ही कुछ किया गया था माइक्रोसॉफ्ट के ऊपर भी करीब 20 साल पहले, तो वहां पर भी माइक्रोसॉफ्ट हार गया था। तो यहां पर क्या है कि बेसिकली जो Justice Department है, जो कांग्रेस है, कांग्रेस मतलब जो दोनों हाउसेज हैं यूएस के अंदर वो, और इसके अलावा जो 50 स्टेट्स हैं यूएस के अंदर, इन सभी को द्वारा मिलकर कुछ इन्वेस्टिगेशंस की गई और ये पाया गया कि यहां पर गलत तरीका अपनाया जा रहा है google के द्वारा। तो यहां पर एग्जैक्टली google क्या तरीका अपना रहा है, google ने ऐसा क्या किया है, इसको थोड़ा देखते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, ये एक तरह का मोनोपोली डिफेंस केस है। यहां पर जो सरकार है, यूएस गवर्नमेंट है, Justice Department है, उसका यह कहना है कि बेसिकली जो सर्च वाला जो इंजन होता है, जैसे कि आप कोई भी इंटरनेट पेज खोलते हो तो यहाँ पर google सर्च पर ज्यादातर हम यही करते हैं कि कुछ भी हमें जानकारी लेनी होती है तो ज्यादातर हम google सर्च पर ही जाते हैं और उस पर टाइप करते हैं, आ जाता है। तो यहां पर Justice Department का यह कहना है कि लोग ज्यादातर इसी सर्च इंजन को यूज करें, उसके लिए google क्या करती है कि एप्पल को बिलियंस ऑफ डॉलर्स हर साल यहां पर पे करती है। मतलब एप्पल के साथ उसने डील स्ट्रक कर लिया है और बिलियंस ऑफ डॉलर्स पे किया जाता है google के द्वारा एप्पल को, ताकि जो एप्पल के अलग-अलग आइटम्स हैं, उनके प्रोडक्ट्स हैं, जैसे आईफोन हो गया, इसके अलावा टैब है, कई प्रकार के जो प्रोडक्ट होते हैं उसमें डिफॉल्ट जो ऑप्शन होता है सर्च इंजन का वो ऑटोमेटिकली google होता है। तो इसकी वजह से यहां पर ज्यादातर जो लोग हैं उनको आदत हो गई है अब google सर्च यूज करने के लिए ही। तो एक तो यहां पर यह कहा जा रहा है Justice Department के द्वारा। इसके अलावा यह भी बोला जा रहा है कि अलग-अलग जो स्मार्ट, स्मार्टफोन मेकर्स हैं, चाहे कोई भी मोबाइल फोन मेकर्स हो गए, सैमसंग हो गया, इन सबके साथ भी google क्या करती है, कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है और उनके मोबाइल में भी ज्यादातर जो एंड्रॉयड यूज किया जाता है, और आपको पता है जो एंड्रॉयड है वो भी google का ही है। तो एंड्रॉयड के अंदर आप देखोगे जब भी आप कोई मोबाइल परचेस करते हो तो वहां पर भी जो डिफॉल्ट सर्च इंजन होता है वो भी आपका google ही होता है। google क्रोम के थ्रू I am sure कि आप यूज करते होगे, राइट। तो ये एक इल्जाम लगाया जा रहा है Justice Department के द्वारा। इसके अलावा भी कुछ और इल्जाम लगाए गए हैं जो कि इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये चीज आप ध्यान में रखिएगा, बेसिकली ये सर्च इंजन से रिलेटेड पूरा मामला है। और ज्यादातर अगर आप अल्फाबेट का जो रेवेन्यू है, सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, प्रॉफिट है, यहां पर बताया गया कि पिछले साल ज्यादातर रेवेन्यू इसी से आता है, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट के थ्रू आता है और 34 बिलियन डॉलर आता है। तो कहीं ना कहीं यहां पर जो google है वो अपना मोनोपोली क्रिएट किया हुआ है by illegally striking deal with different companies. तो ओवरऑल आप यहां पर कह सकते हो कि Justice Department को अगर अपना केस जीतना है कोर्ट के अंदर, क्योंकि अब ये मामला कोर्ट में जाएगा, तो कोर्ट में अब यहां पर Justice Department अपना राय रखेगा और google अपना राय रखेगा। तो अगर Justice Department को अपना केस जीतना है, यहां पर साबित करना है, तो उसको दो चीजें दिखानी होंगी। एक तो उसको यह दिखाना है कि जो google है वो सर्च वाले इंजन मामले में वो डोमिनेंट प्लेयर है यूएस के अंदर, और इसके अलावा यहां पर जो डील उसने स्ट्रक किया है एप्पल के साथ वो कहीं ना कहीं मोनोपोली को ब्रेक करता है, कंपटीशन को एक, सॉरी मोनोपोली नहीं, कंपटीशन को ब्रेक करता है, ताकि जो google का सर्च इंजन है वो मोनोपोली क्रिएट कर सके सर्च मार्केट के अंदर। तो ये दोनों चीज अगर वो दिखा देता है Justice Department तो वो यहां पर केस जीत जाएगा। लेकिन अब google का इसके ऊपर क्या डिफेंस आया है, तो रिसेंटली जो google के एग्जीक्यूटिव्स हैं उन्होंने अपना टेस्टिमनी दिया है कांग्रेस के अंदर। कांग्रेस बेसिकली जो दोनों हाउसेज होते हैं, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और जो अपर हाउस है सेनेट, दोनों को यहां पर एक टेस्टिमोनी भेजी गई है google एग्जीक्यूटिव के द्वारा। उनका यह कहना है कि google जो है वो डोमिनेंट नहीं है। जी हां, google ये कह रहा है कि वो डोमिनेंट प्लेयर नहीं है क्योंकि यहां पर कंपटीशन तो जस्ट वन क्लिक अवे है। कहने का मतलब है कि अगर आपको google सर्च यूज करना है वो कर लो, अगर आपको याहू सर्च इंजन यूज करना है वो कर लो, आपको अगर बिंगो सर्च इंजन यूज करना है वो कर लो। तो यहां पर ऑप्शन है ऑलरेडी कंज्यूमर के पास, इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि हम डोमिनेंट हैं। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो यूएस परसेंट जो सर्च किए जाते हैं, तो जो ओवरऑल मार्केट है सर्च मार्केट का, देखिए जब मैं सर्च मार्केट कह रहा हूं तो सिंपल अर्थ यह है कि यहां पर कुछ भी हम सर्च करते हैं इंटरनेट पर, तो कौन सा सर्च इंजन यूज कर रहे हैं। सर्च इंजन मतलब जैसे कि गूगल सर्च इंजन हो गया, याहू वाला हो गया, तो अलग अलग जो सर्च इंजन होते हैं, तो यहां पर जो सर्च वाला मार्केट है उसमें एट्टी परसेंट सर्च यहां पर गूगल के थ्रू किया जाता है। तो गूगल यहां पर बेसिकली कह रहा है कि अगर आप सिर्फ जनरल सर्च को देखोगे तो कहीं ना कहीं आप छोटे व्यू से देख रहे हो, आपको एक बड़ा पर्सपेक्टिव लेना होगा। जनरल सर्च हो गया, जैसे कि अगर हमें पता करना है कि 1947 में कब देश आजाद हुआ था, तो एक तरह का जनरल सर्च हो गया। लेकिन गूगल का यह कहना है कि ये तो जनरल वाली चीजें हो गई। अगर आप जैसे एग्जाम्पल लीजिए ऑनलाइन शॉपिंग का, तो ज्यादातर ऑनलाइन शॉपिंग आपका अमेजॉन पर की जाती है। फिफ्टी परसेंट जो शॉपिंग के लिस्ट हैं, चीजें हैं, वो अमेजॉन के थ्रू की जाती हैं। तो इसका मतलब ये थोड़ी हुआ कि हम ही यहाँ पर डोमिनेंट प्लेयर बन गए। तो ये बेसिकली डिफेंस आ रहा है गूगल की तरफ से। इनफैक्ट यहां पर गूगल के द्वारा इसके ऊपर भी बयान दिया गया है कि जो हमने डील स्ट्रक किया है एप्पल के साथ या फिर दूसरे कंपनीज के साथ, ये वॉयलेट नहीं करता है। यहां पर अगर जो कंज्यूमर है उसके पास चॉइस है, अगर वो गूगल यूज नहीं करना चाहता, वो उसको यहां पर हटाकर कोई दूसरा सर्च इंजन के थ्रू, अपने मोबाइल के थ्रू, टैबलेट के थ्रू यूज कर सकता है। तो यहां पर फ्रीडम है पूरी तरह से कंज्यूमर के पास, इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि जो हमने डील स्ट्रक किया है वो यहां पर कंपटीशन को ब्रेक कर रहा है। तो बेसिकली गूगल यहां पर यह कहना चाहता है कि हम मार्केट लीडर इस समय इसलिए हैं सर्च वाले मार्केट में क्योंकि लोग इसको प्रेफर करते हैं, हमारी सर्विसेज इतनी अच्छी हैं और इसको लोग प्रेफर करते हैं, इसलिए हम यहां पर एक तरह से मार्केट लीडर बने हुए हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम यहां पर कंपटीशन को जो है ब्रेक कर रहे हैं इलीगल तरीके से। तो ये आपका डिफेंस आ गया इधर से ही, राइट। तो यहां पर अब बात आती है कि कंज्यूमर्स किस तरह से इंपैक्ट होते हैं इन सब की वजह से। तो वहां पर यूएस सरकार का यह कहना है कि क्योंकि यहां पर अब कंपटीशन कम होगा, लेस कंपटीशन होगा, इसकी वजह से इनोवेशन कम होगा, क्योंकि प्लेयर्स कम होंगे तो लोग इनोवेशन कम करेंगे। इसकी वजह से क्या होगा, अल्टीमेटली जो कंज्यूमर है उसके पास चॉइस कम बचेगी। और ध्यान रखिएगा जो बाकी के प्लेयर्स हैं, जैसे याहू हो गया, बा, बाकी के सर्च इंजन हो गए, वो आपके डेटा को कम लेते हैं, इसकी वजह से आपकी प्राइवेसी बनी रहती है। तो जब आपकी प्राइवेसी बनी हुई है तो कहीं ना कहीं एक तरह से कंज्यूमर्स को बेनिफिट है। तो यहाँ पर यह भी एक कहना है कि जो बाकी के प्लेयर्स हैं वो आपका डेटा बहुत ज़्यादा लेते नहीं है, लेकिन गूगल आपका डेटा काफ़ी ज़्यादा ले लेता है। तो ये सारे आपके कंज्यूमर जो हैं इस तरह से इंपैक्ट होते हैं। अब नेक्स्ट यहां पर क्या होगा, नेक्स्ट देखिए अब डिपेंड करता है क्या जो यूएस सरकार है और गूगल है क्या वो किसी सेटलमेंट पर आ जाते हैं। अगर सेटलमेंट पर आ जाते हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर नहीं आते हैं तो ये पूरा मामला कोर्ट में चला जाएगा और कोर्ट में जाने के बाद आप कह सकते हो सालों लग जाएंगे वहां पर भी, क्योंकि ट्रायल्स होगा, अपील्स होगा। तो आगे चलकर हम अगले कुछ सालों में देख सकते हैं कि गूगल के ऊपर काफी बड़ी स्क्रूटनी की जाएगी फॉर अ लॉन्ग टाइम। तो लेट्स सी कि ये सारी चीजें कैसे टर्न आउट होती हैं। बट आई होप कि ये जो पूरा मामला था कि यूएस सरकार ने अक्यूज किया है गूगल के ऊपर for illegally creating monopoly in the market, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब क्योंकि मोनोपोली जैसी चीजों की हम बात कर रहे हैं तो मैं आपके लिए दो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन लेकर आया हूं। पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है किस मार्केट की हम बात कर रहे हैं। अब इस मार्केट में मैंने क्वेश्चन में लिखा है कि यहां पर लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स हैं, सेलर जो हैं वो काफी सारे हैं, लेकिन हर एक सेलर्स यहां पर थोड़ा सा डिफरेंट प्रोडक्ट बेच रहा है। मतलब कि उनके सभी के प्रोडक्ट्स यहाँ पर लगभग सेम है, लेकिन थोड़े थोड़े डिफरेंट हैं। तो क्या आप बता सकते हो ये किस तरह का मार्केट है? क्या ये परफेक्ट कंपटीशन है, क्या ये मोनोपोली है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है, या फिर ओलिगोपोली है? और दूसरा क्वेश्चन है मेरा रिगार्डिंग कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, कम्युनिज्म। इसको ध्यान से करने की कोशिश करना। Let me know in the comment section की दोनों के आंसर क्या होंगे। इसका राइट आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर टेलीग्राम पर भी इसका एक्सप्लेनेशन डाल दूंगा। और यहाँ पर लगातार मैं कई सारे क्विजेस डालता जा रहा हूं अपने स्टोरीज में, आप जाकर यहां पर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.